Hello दोस्तों, welcome back to our channel. My name is Sonam Chauhan. तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है Sant Thomas Acquinas और इससे पहले हमने काफ़ी सारे लेक्चर्स ऑलरेडी हम ले चुके हैं, नहीं देखा तो जाकर के देख लेना। वीडियो के एंड में मैं इसकी प्लेलिस्ट को शो कर दूंगी, ज़रूर चेकआउट कर लेना। सिलेबस को तो डेफिनेटली देख ही लेना, क्योंकि इस बिना सिलेबस के आपको कुछ समझ में नहीं आएगा कि कौन सी यूनिट चल रही है, क्या चल रहा है, ठीक है। तो सिलेबस जानना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फटाफट से एक लाइक कर दो, शेयर कर दो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। इसके अलावा आप हमारे साथ हमारे सोशल मीडिया हैंडल के थ्रू जुड़ सकते हैं। नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में उन सबके लिंक मिल जाएंगे, Instagram, Facebook and Telegram. Telegram पर हम अपने पीडीएफ को शेयर करते हैं, जो भी हिंदी और इंग्लिश के नोट्स वगैरह होते हैं वहीं पर शेयर करते हैं। बाकी और भी बहुत सारी अपडेट है जो वहाँ पर शेयर होती रहती है। साथ में Instagram पर छोटी छोटी रील्स के जरिए हम पॉलिटिकल एंड अदर जो ह्यूमैनिटी के सब्जेक्ट है या कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन है करंट से जुड़ी हुई कोई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, वो भी वहाँ पर हम रील्स के जरिए शेयर करते रहते हैं और, और भी बहुत सारी ऐसी अपडेट है जो वहाँ पर शेयर होती रहती है, ठीक है। तो आप अपना ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram को फॉलो कर सकते हैं, नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो चलिए अब लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम इनके लाइफ स्केच के बारे में। तो Sant Thomas Acquinas का जन्म 1227 यानी कि 1227 को नेपल्स के एक्विनो नामक एक नगर में हुआ था। उनके फादर एक्विनी के काउंट थे, उनकी माता का नाम थियोडोरा था और वो अपने सात भाई बहनों में सबसे छोटा था। उसके माता पिता उसे एक बहुत बड़ा अधिकारी बनाना चाहते थे, यानी कि गवर्नमेंट ऑफिसर बनाना चाहते थे, लेकिन उनका मन बचपन से ही वैराग्य की ओर था। उसने बचपन में ही भिक्षुक बनना चाहा, बनना चाहा, मतलब उनका एक एम था, टारगेट था कि मैं भिक्षुक बनूंगा, मतलब मोंक का उनका डायरेक्शन था। घर का परित्याग कर पेरिस पहुंचकर वह योग्य गुरु और आध्यात्मिक यानी कि स्पिरिचुअल लीडर अल्बर्ट महान के चरणों में चार वर्ष तक उन्होंने वहां पर स्टडी की और उसने यहाँ रहते रहते अनेक ग्रंथों की भी रचना की। सन बारह सौ चौहत्तर यानी कि 1274 को उसकी मृत्यु होगी। तो ये छोटी सी उसकी लाइफ स्केच है, छोटी सी उसकी लाइफ हिस्ट्री पर हमने यहाँ पर थोड़ा सा प्रकाश डाला, लाइट डाली है, तो हमें थोड़ा बहुत पता लग चुका है, है ना। तो इतना ही बहुत है, ठीक है। वैसे तो जानने के लिए आप अलग से किताबें भी ले सकते हो, एक्विनस के नाम पर बहुत सारी किताबें आती हैं, बट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना बहुत है। अब बात करते हैं Sant Thomas Acquinas का प्रभाव, इन्फ्लुएंसेस ऑफ एस टी एक्विनस। तो एक्विनस पर अपने युग का काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ा। अब हम एक्विनस की बात करें, किसी भी थिंकर की बात करें, उसका उसके उसका उसके खुद के युग का उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। चाहे स्टेट की बात करें, वहाँ के रूलर की बात करें, ठीक है। तो ये वो युग था जब पोप की सत्ता न केवल स्पिरिचुअल क्षेत्र में थी बल्कि वो पॉलिटिकल क्षेत्र में भी इस्टेब्लिश हो गई थी, ठीक है। इससे पहले अगर आपने वेस्टर्न्स में पढ़ा होगा, वेस्टर्न्स में क्या होता है कि एक समय ऐसा आता है, मध्ययुगीन समय जो होता है, जो मिडिवल एज होती है, वहाँ पर कंट्रोवर्सी चलती है, कन्फ्लिक्ट चलता है, बहुत बड़ा संघर्ष चलता है। किस चीज़ में? दो सत्ता के बीच में, एक धर्म की सत्ता और एक पोप की सत्ता।
नहीं नहीं, एक धर्म की सत्ता और एक राज्य राज्य की सत्ता। धर्म की सत्ता को कुछ लोग सपोर्ट करते हैं, वहीं कुछ लोग राज्य के, राज्य की सत्ता को सपोर्ट करते हैं। बट धर्म की सत्ता में क्या होता है कि सारी जो राज्य की डिसीजन लेने होते हैं वो पोप के हाथ में होने चाहिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं गॉड से कनेक्ट करते हैं, तो वो अच्छे डिसीजन लेंगे राज्य के लिए, राज्य के भले के बारे में सोचेंगे। वहीं दूसरी ओर जो राज्य की सत्ता को सपोर्ट करने वाले व्यक्ति थे, जो सिटीजन थे, उनका ये मानना था कि राजा बेहतर होता है तो राज्य के कल्याण के लिए, वेलफेयर के लिए वो सही से डिसीजन वो लेंगे, ठीक है। धर्म एक अंधविश्वास होता है तो कहीं ना कहीं वो नहीं ले पाएंगे। तो ये कन्फ्लिक्ट काफ़ी समय तक चलता रहा। लेकिन Sant Thomas Acquinas की जब हम बात करते हैं तो वो उस समय की बात है जब पूरी तरीके से जो पोप की अथॉरिटी थी, क्योंकि एक लेवल पर ना जो पोप की अथॉरिटी थी वो हर तरीके से डोमिनेट कर लेती है, लेकिन एक समय बाद राज्य की सत्ता भी इसी मतलब अपने लेवल पर आ जाती है। तो पोप की सत्ता न केवल स्पिरिचुअल फील्ड में बल्कि पॉलिटिकल फील्ड में भी वो स्टैब्लिश हो चुकी थी। चारों ओर यूनानी दर्शन की स्टडी, बुद्धिवाद की नई धारा हर जगह देखने को मिलती है, आइडियोलॉजी हर जगह देखने को मिल रही थी यूनानी फिलोसफी की। अनेक स्कूलों में यूनानी फिलोसफी को स्टडी करना स्टार्ट कर दिया था और इन स्कूलों में जो भी टीचर्स थे वो स्कॉलेटिस्क कहलाते थे। हम बात करेंगे एक्विनस की रचनाओं के बारे में, यानी कि उनकी जो ग्रंथ है, उनकी जो बुक्स है उनके बारे में। तो वो एक महान लेखक था, ये तो हम सभी जानते हैं, सारे फिलोसफर महान लेखक ही होते हैं। और उनकी मृत्यु 47 इयर्स की आयु में ही हो गई थी। फिर भी उन्होंने अपने जीवन, इस छोटे से जीवन काल में काफ़ी कुछ अपना अचीवमेंट किया था, जिनमें से एक पहली है Summa theological, जो काफ़ी फेमस भी रही है Sant Thomas Acquinas के नाम से। और एग्जाम में भी जैसे नेट, जैसे यूजीसी नेट और पीजीटी जैसे एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं कि Summa theological किससे रिलेटेड है, सो तो वो Sant Thomas Acquinas से, ठीक है। दूसरी थी commentaries on the politics of Aristotle, फिर तीसरी थी द रूल ऑफ प्रिंसेस और डे रेजिमाइन प्रिंसिपम, ठीक। इसके बाद लास्ट थी सुम्मा कॉन्ट्रा जेंटाइल्स। तो ये कुछ चार तरीके के ऐसे ग्रंथ हैं जिन्होंने अपने छोटे से इस 47 इयर्स के जो भी उनका जीवन रहा है इसमें उन्होंने लिखी और काफ़ी विख्यात भी रहे हैं, काफ़ी लोग उनको भाई जानते भी थे बाद में, ठीक है। तो इसके बाद बात करते हैं हम Sant Thomas Acquinas के राजनीतिक विचार, यानी कि उनके पॉलिटिकल व्यूज़ क्या थे। अब राज्य संबंधी विचारों की बात करें, यानी कि व्यूज़ ऑन स्टेट, स्टेट को लेकर के वो कैसे विचार रखते थे, कैसे उनके थॉट थे। राज्य एक आवश्यक बुराई नहीं है, मानव यानी कि जो ह्यूमन है वो एक सामाजिक और राजनीतिक प्राणी, एक सोशल, एक पॉलिटिकल एनिमल्स है। तो राज्य का अस्तित्व आवश्यक है क्योंकि मानव उसके बिना अपना कंप्लीटली डेवलपमेंट नहीं कर सकता। Sant Thomas Acquinas का ये मानना था कि भाई राज्य, जो लोग कहते हैं कि राज्य बुराई है, वो बुराई इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो कहीं ना कहीं एक ऐसा राज्य चाहते हैं कि राज्य चाहते ही नहीं है ताकि उनके ऊपर कोई कंट्रोल ना कर सके, वो जिससे चाहे जैसा बिहेव कर सके। अब राज्य होगा तो रूल रेगुलेशन होगी और कहीं ना कहीं आप इलीगल एक्टिविटी नहीं कर पाओगे, अदरवाइज आपको पनिशमेंट मिलेगा, ठीक है। तो एक्विनस का यह मानना था कि राज्य का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि राज्य के बिना हम अपना कम्प्लीटली डेवलपमेंट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसके बाद दूसरा था दास प्रथा का समर्थन उन्होंने किया, supporter of slavery system. Aquinas ने कंप्लीटली रूप से स्लेवरी सिस्टम को सपोर्ट किया। तीसरा उनका थॉट आता है पॉलिटिकली जो थॉट की बात करें तो शासन प्रणाली का वर्गीकरण यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ गवर्नमेंट। तो एक्विनस द्वारा प्रतिपादित शासनों का जो वर्गीकरण, जो क्लासिफिकेशंस ऑफ गवर्नमेंट है, शुद्ध रूप और विशुद्ध रूप। तो शुद्ध रूप में राजतंत्र, कुलीन तंत्र, जनतंत्र यानी कि मोनार्की, ऑलिग्रेसी या एक तरीके से डेमोक्रेसी, इस तरीके से डिवाइड किया उन्होंने जो गवर्नेंस थी, ठीक है। ऐसे ही अरिस्टोटल को आपने पढ़ा होगा, अरिस्टोटल ने भी गवर्नेंस को डिवाइड किया है तीन टाइप्स में, ठीक है, तो उन्होंने भी किया है। उसके अलावा अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं राज्य के कार्य, तो एक्विनस ने यूनानी, रोमन और ईसाई धर्म के विचारों को अन्वय करते हुए राज्य के कार्यों का निर्धारण किया। राजपद एक ऐसा पद होता है जो समाज के कल्याण के लिए काम करता है, ठीक है, और इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए वो वह ईश्वर से अपनी शक्ति प्राप्त करता है। तो उस तरीके की इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा उन्होंने इंपॉर्टेंट बताया है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट है कि राज्य और चर्च के संबंध, relation between state and church. तो यहाँ पर मनुष्य की कुछ आवश्यकताएं भौतिक होती है और कुछ आवश्यकताएं पारलौकिक होती हैं, ठीक है, यानी कि वो पृथ्वी पर रहते हुए वो, वो जो एक कुछ आवश्यकताएं ऐसी होती हैं कि जो मतलब आप जीते जी नहीं पूरी कर सकते। तो भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति राज्य से हो जाती है, ठीक है, भौतिक मतलब भाई खाना पीना, रहना, कपड़े पहनना, ये सब तो राज्य से हो जाती है। लेकिन जो पारलौकिक आवश्यकताएं होती हैं वो कम्प्लीटली चर्च के माध्यम से होती है, यानी कि भगवान की पूजा पाठ के नहीं हो सकती, वो चर्च की प्रभुता को मानता है, ठीक है, कि भाई कुछ आवश्यकताएं तो हमारी स्टेट में हो जाती है पूरी, लेकिन कुछ आवश्यकताएं ऐसी होती हैं, मन की शांति की बात करें, स्पिरिचुअलिटी की बात करें और कहीं ना कहीं पॉजिटिवनेस की बात करें, तो वो हम कहीं ना कहीं भगवान से रिलेट करते हैं। तो उन्होंने नेक्स्ट पॉइंट है कि कानून के संबंध में विचार, व्यूज ऑन लॉ। तो Sant Thomas Acquinas ने कानून संबंधी विचारों के संबंध में भी आ, कहा है, उन्होंने अलग अलग कानूनों को डिवाइड किया है, जैसे शाश्वत कानून इंटरनल लॉ, प्राकृतिक कानून यानी कि नेचुरल लॉ, दैवीय कानून डिवाइन लॉ और मानवीय कानून ह्यूमन लॉ। तो उन्होंने अलग अलग कानूनों को यहाँ पर परिभाषित किया है, एक्सप्लेन किया है, ठीक है। भी कानून की एक टाइप का कोई कानून नहीं होता, कानून अलग अलग तरीके के हो सकते हैं, ठीक है। शाश्वत कानून यानी कि जो इंटरनल लॉ होते हैं उन वे ये वे नियम थे जिनकी योजना और विधान ईश्वर के अतिरिक्त और कोई भी व्यक्ति ने, मतलब उन्हें नहीं जानता है। मतलब ये सिर्फ लॉ भगवान बना सकता है, व्यक्ति में इतनी क्षमता नहीं है, इनकी इतनी कैपेबिलिटी नहीं है। प्राकृतिक लॉ, अगर हम प्राकृतिक कानून की बात करते हैं तो एक्चुअल में ये वो नियम है जो शाश्वत नियमों के ही प्रकृति में पाए जाने वाले वा, तो मनुष्य अपनी बुद्धि द्वारा जान सकता है, यानी कि ये नेचुरल लॉ है और कोई आम इंसान जो बुद्धि से काम नहीं लेता वो उन लोगों को नहीं समझ सकता। तीसरा है दैव्य कानून, यानी कि जो ईश्वरीय कानून ईश्वर की आज्ञाओं में निहित होते हैं, यानी कि जो ईश्वर बनाता है, ठीक है। इसके अलावा मानवीय कानून जो ह्यूमन, जो इंसान अपने खुद की सेल्फ डिफेंस के लिए, डेवलपमेंट के लिए क्रिएट करता है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट आता है न्याय संबंधी विचार, यानी कि व्यूज ऑन जस्टिस।
तो एक्विनस तथा रोमन विधि विशेषज्ञों के न्याय संबंधी विचारों में समानता है। अगर हम रोमन विधि में मतलब रोमन लॉ में देखें और एक्विनस के विचारों को देखें तो बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी आपको वहाँ पर नज़र आएगी, ठीक है। तो एक्विनस ने न्याय की परिभाषा, न्याय को जो डिफाइन किया है वो उस तरीके से किया है कि न्याय प्रत्येक व्यक्ति की उसके अपने अधिकार की एक निश्चित और सनातन इच्छा है, ठीक है। यानी कि एक, एक ऐसी इच्छा है जो हर एक व्यक्ति की होती है और उसको मतलब वो मिलना ही चाहिए न्याय, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट हम बात करेंगे Sant Thomas Acquinas मध्य युग के अरस्तु थे, ऐसा उनको बोला जाता है। ये किसने बोला? मैक्सी ने बोला। मैक्सी का स्टेटमेंट है कि वो मध्य युग का अरस्तु कहा जाता है, क्योंकि बहुत अधिक अगर प्रभाव की बात करें, इफेक्ट की बात करें, तो वो एक्विनस के ऊपर संत अ, मतलब अरस्तु का ही देखने को मिलता है। अब एक्विनस को मध्य युग का अरस्तु माने जाने के संबंध में काफ़ी कुछ रीज़न उन्होंने यहाँ पर एक्सप्लेन किए हैं। पहला पॉइंट है कि Sant Thomas Acquinas ने ईसाई धर्म द्वारा प्रभावित राजनीतिक दर्शन और अरस्तु के धर्मनिरपेक्ष दर्शन के बीच में एक बैलेंस को स्टैब्लिश करने के लिए पॉलिटिकल थिंकिंग को सामान्य जन के लिए सुलभ बनाया, ठीक है, वो भी है। दूसरा है कि एक्विनस ने अरस्तु की बुद्धिवादी धारणा को अपनाया। तीसरा है ईसाई धर्म के दर्शन के अगेंस्ट तथा अरस्तु के जो भी विचार है उनके अनुरूप उसकी मान्यता थी कि राज्य एक स्वाभाविक संगठन है और श्रेष्ठ जीवन की टारगेट को अचीव करने के लिए राज्य के द्वारा ही हम उसको पॉसिबल बना सकते हैं। फिर नेक्स्ट है कि एक्विनस ने राज्यों का वर्गीकरण राजतंत्र, कुलीन तंत्र और लोकतंत्र के रूप में किया, जैसा कि अरिस्टोटल ने किया, ठीक है। और इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे पॉइंट निकल कर के आते हैं जो ये जो ये एक्सप्लेन करते हैं कि कहीं ना कहीं एक्विनस पर अरस्तु का बहुत ही गहरा प्रभाव देखने को मिलता है, ठीक है। I hope ये वीडियो लेक्चर आपको डेफिनेटली पसंद आया होगा और क्लियर भी हो चुका होगा। तो फटाफट से एक लाइक कर दो और वीडियो को शेयर कर दो, ठीक है। अपने जो भी सोशल मीडिया हैंडल जो भी आप यूज़ करते हो, व्हाट्सएप, Instagram, फेसबुक, वहाँ पर आप इसे शेयर कर सकते हो। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। देखिए हर एक वीडियो की जो, अ, पीडीएफ होगी वो हम पहले अवेलेबल नहीं कराते हैं, हम वीडियो लेक्चर के जस्ट एक या दो मिनट बाद ही Telegram पर उसको शेयर करते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो की और हर एक वीडियो लेक्चर की जो पीडीएफ नोट्स हैं वो हम, अ, वीडियो के बाद ही उसको हम अपलोड करते हैं, मतलब जो शेयर करते हैं बेसिकली, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।